Hello everyone, this is SHIVANGI, welcome to SHIVclasses. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Determinant of a matrix, matrix का निर्धारक। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है और साथ साथ इसकी हम प्रॉपर्टी भी जो है डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम में 103 के एग्जाम में पूछी गई है, 203 का इस बार फर्स्ट टाइम एग्जाम होने वाला है। तो मेरी कोशिश है मैं आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है करा सकूँ, जहाँ से क्वेश्चन बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ठीक है, तो Determinant of matrix क्या है, पहले थ्योरी देखते हैं हम इसकी। तो Determinant of matrix, अ, वो वैल्यू होती है जब हम एक स्क्वायर मैट्रिक्स को एक ऑर्डर में हम जब उसे सॉल्व करते हैं तो उससे जो वैल्यू निकलती है वो हमारी क्या कहलाती है, Determinant of matrix. मान लीजिए अब ये हमारे पास क्या है, टू बाय टू ऑर्डर की मैट्रिक्स है, दो रो हैं और दो ही क्या है, कॉलम है। ठीक है, हॉरिजॉन्टल क्या होते हैं हमारे रो, मैट्रिक्स कल हमने पढ़ा था कि मैट्रिक्स क्या है। ठीक है, तो रो, उसमें मैंने आपको रो बताया था, रो क्या होती है, हॉरिजॉन्टल होती है, और कॉलम हमारे क्या होते हैं, वर्टिकल होते हैं। तो जब हम इसे सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करने के बाद जो हमारा आंसर आएगा वो हमारा क्या कहलाता है, डिटर्मिनेंट कहलाता है। अब कैसे सॉल्व करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं ए की डी से, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई, और सी की बी से, और इनके बीच में किसका साइन आता है, माइनस का, A D minus B C. जैसे मान लीजिए आपको मैट्रिक्स दे रखी है, यहाँ पे है सिक्स फोर, ठीक है, टू वन। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, हमें डिटर्मिनेंट निकालना है इस मैट्रिक्स का। तो डिटर्मिनेंट के लिए हम ये, अ, जो है सिंबल का इस्तेमाल करते हैं। ये सिंबल हमारा क्या शो करता है, डिटर्मिनेंट। सिक्स टू जा कितना हो गया हमारा, ट्वेल्व, फिर माइनस वन फोर जा फोर, ठीक है, तो ट्वेल्व माइनस फोर हमारा कितना आ गया, एट। तो हमारा डिटर्मिनेंट कितना आ गया इस मैट्रिक्स का, एट। क्लियर हुआ कि किस तरीके से हमें जो है डिटर्मिनेंट निकालना होता है मैट्रिक्स का, क्लियर हुआ। तो HINDI MEDIUM वाले स्टूडेंट देख सकते हैं यहाँ पे, समझा तो मैंने दिया ही है आपके लिए, थ्योरी यहाँ पे हिंदी में है, तो आप लोग एग्जाम के लिए नोट डाउन कर लेना है, स्क्रीनशॉट जिस तरीके से भी आपको सही लगे। अब आते हैं इसकी प्रॉपर्टीज़ पे। तो पहली प्रॉपर्टी क्या होती है कि वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट जीरो होता है अगर ऑल एलिमेंट, अ, किसी भी रो के या किसी भी कॉलम के क्या होंगे, ज़ीरो होंगे। ठीक है, कोई भी रो या कोई भी कॉलम अगर उसके एलिमेंट्स क्या हैं, ज़ीरो हैं, ठीक है, तो क्या क्या उसकी जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। मान लीजिए, अ, जो रो है, ठीक है, एक कॉलम दोनों ज़ीरो हैं, भाई ये वाला जो फर्स्ट वाली रो है जिसमें दोनों कॉल-, दोनों एलिमेंट्स क्या हैं, ज़ीरो है। अब हम इसकी वैल्यू निकालें, भाई क्रॉस मल्टीप्लाई मैंने आपको बताई है, ज़ीरो इंटू थ्री कितना हो गया, ज़ीरो, ज़ीरो से किसी भी मल्टीप्लाई करो, ज़ीरो इंटू टू कितना हो गया, ज़ीरो, तो आंसर क्या आ रहा है, ज़ीरो। तो समझ में आई पहली प्रॉपर्टी कि अगर अ, कोई भी रो या फिर कोई भी कॉलम में से दोनों एलिमेंट, दो भाई जो भी एलिमेंट्स है वो ज़ीरो है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, भाई डिटर्मिनेंट क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। क्लियर हुआ। अब प्रॉपर्टी टू क्या कहती है, जो value of determinant if zero all the corresponding element of any two row और column of the determinant identical और प्रोपोर्शनल। ठीक है, तो यहाँ पे भी अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो होता है यदि भाई कोई भी, अ, दो रो या फिर दो कॉलम के अंदर डिटर्मिनेंट क्या हो, आइडेंटिकल, मतलब एक जैसे हो, कि एक जैसे होंगे तो तब भी आंसर हमारा क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। ठीक है, मीन्स की डिटर्मिनेंट हमारा क्या आएगा, ज़ीरो आएगा।
प्रॉपर्टी थ्री क्या कहती है? अगर हम टू रो और column of determinant are interchange, हम इंटरचेंज कर देते हैं कोई भी दो या कॉलम को, ठीक है, तो जो डिटर्मिनेंट हमारे पास आएगा वो वैल्यू जो आएगी negative of the value of the given determinant, ठीक है, यहाँ पे कैसी वैल्यू आएगी हमारी, नेगेटिव आएगी। If any row or column of determinant has element that are multiple of scalar, ठीक है, तो अगर कोई भी एक रो या कॉलम में जो भाई एलिमेंट है, ठीक है, वो क्या है, मल्टीपल है स्केलर के, मतलब वन के। स्केलर हमने पढ़ा था भाई, स्केलर जो हमारा क्या था कि एक जैसे जो थे डायगनल वाले, ठीक है, डायगनल वाले भाई स्केलर हमने मैट्रिक्स पढ़ी थी ना कि डायगनल वाले जो एलिमेंट होंगे वो सिमिलर भाई एक जैसे होंगे, तो जो डिटर्मिनेंट की वैल्यू होगी वो क्या होगी, जो के का मल्टीपल होगा वो आएगी, ठीक है, जो के का मल्टीपल होगा उसकी जो मल्टीपल होगा मतलब के की टेबल में वो आता होगा। प्रॉपर्टी फाइव क्या कहती है कि डिटर्मिनेंट डज नॉट चेंज अगर हम रो और कॉलम को इंटरचेंज कर देते हैं तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू कोई चेंज नहीं होगी, भाई रो वाली वैल्यू कॉलम में लिख दी, कॉलम वाली रो में लिख दी है, ठीक है, उसको हम चेंज करेंगे तो डिटर्मिनेंट जो पहले आ रहा था वो वही आएगा। फिर आते हैं प्रॉपर्टी सिक्स पे कि जो रो और कॉलम है determinants, if sorry the elements of जो भी एलिमेंट है किसी भी रो या कॉलम के, ठीक है, हम उसे ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, uh, जो मल्टीपल्स हैं भाई, uh, जो अदर कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है किसी अदर कॉलम में वो इफेक्ट नहीं करेंगे, value of determinant, value of determinant को इफेक्ट नहीं करेंगे कि अगर हम जो है उसमें ऐड कर रहे हैं या फिर सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं कोई भी मल्टीपल, तो उसको इफेक्ट नहीं करेंगे। अब जब हम आगे न्यूमेरिकल करेंगे ना तो आपको ये प्रॉपर्टीज़ और क्लियर हो जाएंगे। तो हम प्रॉपर्टी सेवन क्या कहती है कि हम किसी भी डिटर्मिनेंट को एक्सप्रेस कर सकते हैं as the sum of two or more determinants, ठीक है, कि हम उसे किस तरीके से लिख सकते हैं कि जोड़ के दो या दो से ज़्यादा डिटर्मिनेंट, अगर जो जितने भी कुछ या सारे एलिमेंट्स जो भी हैं रो या कॉलम में वो एक्सप्रेस हो रहे हैं दो या दो से ज़्यादा टर्म्स को मिला के, ठीक है, कि हम उसे भी एक्सप्रेस ऐसे कर रहे हैं टू प्लस थ्री, ठीक है, एक रो में फिर थ्री प्लस फोर, तो इसी तरीके से हम डिटर्मिनेंट को भी एक्सप्रेस कर सकते हैं सम ऑफ टू और मोर डिटर्मिनेंट्स। तो यहाँ पे हमारी प्रॉपर्टीज़ खत्म होती हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.